हेलो दोस्तों, anu ki recipe में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे custard cake बिना मैदे का, और ये cake बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे लेंगे हम एक कप आटा। ये cake मैं आटे का बना रही हूँ। अगर आपको मैदे का बनाना है तो आप मैदे ले लें, लेकिन मैं ये cake आटे का बना रही हूँ, Healthy cake. तो ये गेहूं का आटा है। यहाँ पे डालेंगे हम फाइव टेबल स्पून custard पाउडर। ये वनीला फ्लेवर custard पाउडर है। आधा कप शुगर पाउडर। अगर आपके पास पिसी हुई चीनी नहीं है तो आप पहले मिक्सर ग्राइंडर में चीनी को पीस लें। Half teaspoon baking powder, one fourth teaspoon baking soda. अब सबको हमें मिक्सर ग्राइंडर में 30 से 35 सेकेंड के लिए हमें ग्राइंड कर लेना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए हमने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, ये सब अच्छे से मिक्स हो गया है। तो यहाँ पे हमने एक बाउल लिया है। अब इसमें हम डालेंगे थ्री टेबल स्पून ऑयल। ये रिफाइंड ऑयल है, आप चाहें तो बटर डाल लें। और इसमें हम डालेंगे हाफ कप दही। अब दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें डालेंगे ड्राई मिक्सचर को।
धीरे धीरे करके हमको छलनी से छान लेना है। हमने मिश्रण को छलनी से छान लिया है। अब इसमें हम डालेंगे दूध। तो दूध हमें एक ही बार ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत पतला भी नहीं करना है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। हमें एक ही डायरेक्शन में इसे अच्छे से मिलाते जाना है। इससे क्या होगा कि cake हमारा फ्लफी बनेगा। ये देखिए हमने बहुत ज़्यादा ना गाढ़ा रखा है ना ज़्यादा पतला। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून विनेगर। इसे मिला लेंगे। तो यहाँ पे मैं रेक्टेंगल शेप का ब्रेड टिन ली हूँ। पे मैंने ऑयल ग्रीस कर लिया है। अब आप चाहें तो इसमें बटर पेपर भी लगा दें, बट मैं बटर पेपर का यूज़ नहीं करूँगी, ये आसानी से ही ऐसे ही निकल जाता है। तो अब हम इस मिश्रण को इसमें डाल देंगे। अब इसे हम थोड़े से टैप कर देंगे। यहाँ पे हमने एक बड़ी सी कढ़ाई रखा है और ये हमने पहले से ही प्री हीट करके रखा था। अब हम इस cake टिन को इसमें डाल देंगे और लो फ्लेम पे हमें इसे 30 से 35 मिनट के लिए इसे बेक करना है। तो अब हम इसे ढक देंगे।
पैंतीस से चालीस मिनट हो गया है और cake को हम चेक कर लेंगे। तो ये देखिए cake काफ़ी फुला फुला सा दिख रहा है और कलर भी काफ़ी अच्छा आया है cake के ऊपर। अब इसमें हम ड्राई नाइफ़ को डाल के देखेंगे कि इस cake सही से हुआ है या नहीं। तो ये देखिए नाइफ़ बिल्कुल क्लीन है, यानी cake हमारा परफेक्ट है। तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और cake को हम ठंडा होने देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे डीमोल्ड करेंगे।
ये देखिए बिल्कुल ठंडा हो गया है और साइड साइड से छोड़ भी दिया है। अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए cake टिन बिल्कुल क्लीन है। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट बना है और कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। अब इसे हम कट कर लेंगे।
तो ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है, काफ़ी जालियाँ भी पड़ी हैं इसमें। मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। वाह, सुपर टेस्टी। आप भी इस तरह का cake ज़रूर बनाएं और ये cake आपके बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है और ये काफ़ी Healthy cake है, ये आटे से बने हुए cake है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करें इसे। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Bye bye, take care.